डेली कनेडियन न्यूज बुलेटिन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी कनेडियन वजीर आजम की नसल पर रस्ताना एकदाम पर 24 घंटों में दो बार मौपी नसल पर रस्ताना एकदाम पर स्यासतदानों की टूडू पर तनकीद टॉरंटो में फारिंग के दो वाकियाथ, एक शक्स हला के एक सख्मी आंटेरियो कोट आफ अपील ने डॉक पोर्ट के हक में फैसला सुना दिया अमरीकी अदालत ने भारती वजीर आजम नरंदर मोदी को तलब कर लिया अमरीका ने रानी सदर और वजीर खार्जा को वी से जारी कर दिये दुनिया भर में महौलियाती तबदीली के खलाफ मुझाहिरे हैडलाइन से अपने जानी खबरों के तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बाद Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst and I've served the Canadian Government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Area Enclave के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिदेंसी मरगला के पहाडों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमेनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लक्षरी लाइफ स्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल हर अपार्टमेंट मिला जैसा रोशन और कुशादा बुकिंग और तफसिलात के लिए अभी कॉल करें मैं अपने ओवर्सीज पाकिस्तानी बहनों और भाईयों के लिए ला रहा हूं एक शांदार प्राजेक्ट मदीना मॉल एंड रेजिदेंसी तफसिलात के लिए राप्ता कीजिए शराज बदर 519-807-8771 इमेल कीजिए शराज at propertybrothers.com आयोवेदिक प्रेक्टिशनर वैद्य हरीश्वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बिमारी या रोग के बारे सलाह ले 416-804-1500, 416-804-1500, 2215 बुवेट ट्राइव इस्ट यूनिट 601 ब्राम्टन आयोवेद दुनिया का सबसे प्राची medical system है गुटनो का दर्ध यानि arthritis, diabetes, colitis या फिर थवचा के रोग जैसे सफेद दाग यानि वटी लेगो सुराइसिस, एक्सीमा आदी का आयोवेद में कैसे होता है इलाज देखें, कैनेडा के जाने माने आयोवेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ हेल्थ जरूरी है वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राप्ता करें 416-804-1500 416-804-1500 कैनेडा से खबर शामल करेंगे आपको बताएं कैनेडा के वजीर आजम जास्री ट्रोडों ने 18 साल कबल सरजद होने वाले नसल परस्ताना फैल पर एक बार पिर मास्रव पूर्प कینیڈा के वजीर आजम जीस्टरिन त्डरों ने 18 साल काबल सरज़ध होने वाले नसल परिस्ताना फेल पर एक strongest कर ली गेर मलकी खबर रसाइदारे के मताबिक कैनेडियन वजीर आजम जेस्टिन टोडो ने 18 साल कबल सिया फार्म का रूप धारे नसल परस्ताना अमल पर गुजशता रोज शर्मिन्दगी का इज़ार किया है उनकी जानब से 24 गंटों में दूसरी बार माफी अपने किये पर माज की गई है सन 2001 में टोडो कैनेडा में एक स्कूल में बाहसियत मौलम अपनी खिद्मा सरंजाम दे रहे थे जब उन्होंने सिया फार्म का रूप धारा था जेस्टिन टोडो का कहना है कि वो अपने नसल परस्ताना अमल पर शर्मिन्दा है ताहम अब वो वो नहीं है जो 18 बर गया है विनी पैग में प्रेस कांफरेंस करते हुएं उनका कहना था कि इनसान से गलती हो जाती है और उनके इस अमल से अगर किसी की दिलाजारी हुई है तो उस पर खुले दिल से माफी चाहते हैं कैनेडिन वजीर आजम ने कहा कि वो नसल परस्ती के सख्त खिलाफ हैं और कैनेडा का वजीर आजम बनने के बाद उन्होंने माश्रे में नसली हम आहंगी पैदा करने की भर पूर कोशिश की और उसमें वो काम्याब भी रहे हैं कैनेडिन वजीर आजम ने अपने नसल परस्ताना अमल पर आहदे से मुस्ताफी होने से इनकार कर दिया कुछ बात करेंगे 18 साल कबल जस्टिन टूडो की जानिप से किये जाने वाले मुबयना नसल परस्ती के फेल पर स्यासी रहनुमाओं की जानिप से मिला जुला रद्यामल सामने आ रहा है 18 साल कबल जस्टिन टूडो की जानिप से किये जाने वाले मुबयना नसल परस्ती के फेल पर स्यासी रहनुमाओं की जानिप से मिला जुला रद्यामल सामने आ रहा है NDP रहनमा जगमीड सिंग का कहना है कि वो लिबरर रहनमा जेस्टरेंट टोडो से मुलाकात करेंगे और उन्हें बताएं कि उन्होंने किया क्या गलत है लेकिन सिंग ने टोडो से हाथ मिलाने के हवाले से कुछ नहीं बताया सिंگं ने कहा किनेडा के बाशिदों को ये फैसला aal करना होगा कि वो ट्रोडो को माफ करने पर राजी है या नहीं कंसरवेटिव रहनुमा एंड्रीव शेर ने ये कहते हुए ट्रोडो की ताज़ातरीन तसावीर पर रद्यामल का इजार किया कि ट्रोडो की माज़रत खोकलापन है शेर ने कहा मुझी यकीन है कि कैनेडिन्स उनकी माज़रत को कबूल करने में काम्याब हो सकते हैं अगर ट्रोडो सचे होते और उनकी जानब से मांगी जाने वारी माफी जूटी नहीं होती टॉरंटो से खबर शामल करेंगे आपको बताया हैं टॉरंटो में फारिंग के दो अलग अलग वाकियात के नतीजे में एक शक्स हलाक और एक नौ अमर जखमी हो गया है पॉलिस का कहना है के उन्हें सुब दस बजे से पहले ही सकारबरो और मिडल फील रोड और मैक निकॉल एविन्यू के लाके से वाकिय की इतिला मिली थी जब पॉलिस वहां पहुँची तो एक शख्स को जखमी हालत में पाया पॉलिस की जानब से टूइट किया गया के जखमी शख्स हलाक हो गया जबके होमिसाइट यूनिट उसकी तहकी का करेगा दूसरा वाकिया डिंडस स्ट्रीट के पास पेश आया पॉलिस का कहना है के वहां से फाइरिंग की आवाजे सुनी गई तिबी अमले ने वहां जखमी होने वाले नाजवान को अस्पताल मुंतकिल किया पॉलिस का कहना है के एक ग्रूप मौके से परार हो गया जबके एक कार्तेज रफ्तारी से रवाना होती हुई देखी गई आउन्टेरियो को कोर्ट आफ अपील ने डाउक पॉर्ट के हक में फैसला सुना दिया मजीद इहवाल इस रिपोर्ट पे आंटेरियो की कोर्ट आफ अपील ने टरॉंटो की हालिया अदालती जंग को नाकाम बनाते हुए फैसला किया कि प्रीमियर डॉक पोर्ड की हकूमत को वस्त इंतखाबात कांसल में काटाथी करने का जाइज अख्यार हासल किया था जून के महीने में सूबे और टरॉंटो शहर के साथ साथ मतादित अमीदवारों को जिन्होंने आखरी मौसमें खिजा के इंतखाबात में हिस्सा लेने की अमीद की थी कांसल की निशिस्तों की तादाद को कम करने के पौर्ड के हैरतंगे इस एकदाम पर तीसरी बार अदालत में सामना करना पड़ा जिसे बेमिसाल रुकावट कहा जाता है अदालत की जानब से कहा गया है शहर की कोई भी दलील कामयाद नहीं हो सकती है ये कहते हुए कि इसे इंतखाबात में इजहार राई की आजादी के तहाफुस के मामले के तौर पर पेश किया गया था जब हकीकत में शिकायत सूबे के फैसले के वक्त के बारे में थी पैसले में लिखा गया है कि सिटी कांसल की तश्कील में तबदीली करना बिला शुबा मुकरनिना के जाइज अख्यार के अंदर है क्योंके ये एक सुबाई गानुन साजी की तखलीक है कुछ बात करेंगे मगबूजा कश्मीर में इनसानी हकोग के खिलाफ वर्जी पर अमरीकी अदालत ने भारती वजीर आजम नरिंदर मोदी और दीगर अफराद को तलब कर लिया कमांडर लेटरिनर जर्नल कौनल जीट सिंग को भी तल्ब किया है वाज़ रहे कि नरिंदर मोदी को 2014 में भी बता और भारती वजीर आजम पहले अमरीकी दोरे पर नियूएर की अदालत ने गुजरात पसादात में तल्ब किया था इरान से खबर शामल करेंगे आपको बताए रान का कहना है कि अमरीका ने रानी सदर हसन रुहानी और वजीर खारजा जबाज जरीफ को अगले हफ़ते न्यू यॉक में होने वाले अकवाम मतहदा की जर्नल एसमली के इशलास में शिर्कत के लिए वीजे चारी कर दिये हैं इरान का कहना है अमरीका ने इरानी सदर हसन रुहानी और वजीर खारजा जबाज जरीफ को अगले हफ़ते न्यू यॉक में होने वाले अकवाम मतहदा की जर्नल एसमली के इशलास में शिर्कत के लिए वीजे जारी कर दिये हैं इरानी मिशन बराय अकवाम मतहदा की तर्जमान का कहना है कि एरानी वजीर खारजा जबाज जरीफ आज और सदर हसन रुहानी पी को न्यू यॉक पहुचेंगे वाज़ रहे कि सौधी आयल तनसीबाद पर हमले के बाद से अमरीका और एरान आमने सामने आ गए हैं और दोनों की जानब से लफजी गोला बारी चारी है अमरीकी वजीर खारजा माईक पॉम्पियो ने गुजश्टारोज सौधी वली एहद से मुलाकात में भी आयल तनसीबाद पर हमले का इरान पर आयद किया है जिसके जवाब में एरानी वजीर खारजा जवाद जरीफ ने कहा कि सौधी अरब या अमरीका की जानब से एरान पर किसी भी हमले का मतलब खुली जंग होगा एक अमरीकी ओदेदार ने दावा किया कि सौधी आयल तनसीबाद पर हमले का हकम इरानी सौप्रीम लीडर अली खामनाई ने दिया था कुछ बात करेंगे मौसमियाती तबदीली के खिलाफ दुनिया के एक सौपचास के करीब ममालिक में माहौल को बचाने के हवाले से मुझाहरे हो रहे हैं मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ दुनिया के एक सो पचास के गरीब मुमालिक में माहौल को बचाने के हवाले से मुझाहरे हो रहे हैं जिनका मकसद हकूमतों को ये पैगाम देना है कि उन्हें हमारे माहौल और इस दुनिया के मुस्तक्बिल को बचाने के लिए हंगामी बुनियादों पर ठोस एक्दमात उठाये जाने चाहिए और अस्ट्रेलिया में दिन के आगास से ही मुझाहरों का सिलसला शुरू हो गया कई शहरों में हजारों शहरी पार्कों और मुझालिफ एहम शाराहों पर जमा हैं जबकि मुझाहरा करने वालों में बच्चों की बड़ी तादाध भी शामिल है मुझारीन का कहना है कि दरख्तों को काटने से बचाया जाए, जहरीली गैसों के खराज को कम किया जाए मुझारीन ने कहा कि दुनिया के मुस्तक्बिल को महफूस बनाने के लिए ठोस एक्दमात किये जाएं याद रहे कि मौस्मियाती तबदीली के हवाले से 20 से 27 सेतंबर तक दुनिया भर में रेलिया निकाली जाएंगी मौस्मियाती तबदीली से मतालिक इस तहरीक का आगा सुईडन से तालुक रखने वाली बच्ची ग्रेटा तिन्बर्ग ने किया था इसी के साथ ही टाग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहे टाग टीवी